Hello everyone, hope you are doing great. I welcome you all on Redeem Knowledge YouTube channel. Today is our fourth lecture जो कि होगा social stratification के ऊपर। ठीक है, ऑलरेडी हमने इस पे तीन lectures अपलोड करे हैं जो कि सोसाइटी, कम्युनिटी और एसोसिएशन के रिगार्डिंग थे। आज हमारा चौथा वीडियो है जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं social stratification को। Social stratification के रिलेटेड जितने भी चीज़ें होंगे वो आज के वीडियो में डिस्कस होंगे। इससे पहले कि हम इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ें, आप सबसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कोशिश करें जो भी वीडियोस हम अपलोड कर रहे हैं इनको बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर करें। इसके अलावा आज इम्पॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, इस टॉपिक को आप अच्छे से देखेंगे। अगर एक बारी देखने पे समझ में नहीं आता है तो कोशिश करें वीडियो को दोबारा से देखें ताकि ये social stratification आपके दिमाग में अच्छे से रहे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की टॉपिक की। Social stratification, पहले तो आपको वर्ड मीनिंग देखनी पड़ेगी। सोशल मतलब जो भी सोसाइटी के रिलेटेड है, जो भी समाज में होता है। स्ट्रेटिफिकेशन का मतलब होता है अरेंजमेंट। ठीक है, अरेंजमेंट या classification of something into different groups. किसी भी चीज़ को जब हम अरेंज करते हैं या क्लासीफाई करते हैं ग्रुप्स के हिसाब से, उसको हम बोलते हैं स्ट्रेटिफिकेशन। ठीक है, जैसे ज़मीन के लेयर्स होते हैं, क्रेस्ट, मेंटल एंड कोर, उसी तरीके से सोसाइटी के भी हम लेयर्स बनाते हैं और उन लेयर्स को social stratification बोलते हैं। पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं social stratification की। Social stratification is a system by which a society ranks categories of people in a hierarchy. इसका मतलब है social stratification एक सिस्टम है जिसमें सोसाइटी क्या करती है, कैटेगरीज ऑफ पीपल को रैंक करती है इन ए हायरार्की। हायरार्की का मतलब है ordered grouping of people within a system. जब हम लोगों को एक ऑर्डर्ड ग्रुपिंग में कैटेगराइज करते हैं, ठीक है, एक ऊपर होता है, उसके नीचे फिर होता है और उसके नीचे और एक ग्रुप आ जाता है। ग्रुप्स के हिसाब से जब हम ऑर्डरिंग देते हैं ना लोगों का किसी भी सिस्टम में, उसको हम हायरार्की कहते हैं। ठीक है, तो ये यही बोल रहा है कि social stratification का मतलब होता है जब हम सोसाइटी में कैटेगरीज ऑफ पीपल को रैंक देते हैं, हायरार्की में बिठाते हैं, उसको हम social stratification बोलते हैं। इंडिविजुअल्स, पीपल और groups are placed in a hierarchy और ranked on the basis of greater status, power, wealth than other groups. ठीक है, इंडिविजुअल्स, पीपल या ग्रुप ऑफ पीपल को हम हायरार्की या रैंक्स में बिठाते हैं किन बेसिस के ऊपर या तो ग्रेटर स्टेटस होगा किसी का और उसके मुकाबले में किसी का लो स्टेटस होगा, या किसी के पास ज़्यादा पावर होगा और उन, उसके कंपैरिजन में दूसरे ग्रुप के पास कम पावर होगा, और उसके बाद अगर और एक ग्रुप एग्जिस्ट करता है उसके पास उससे ज़्यादा कम पावर होगा, ठीक है। उसके बाद वेल्थ से भी कैटेगराइजेशन करते हैं हम सोसाइटी में ग्रुप्स ऑफ पीपल को। कैसे? जिसके पास ज़्यादा वेल्थ है उसको हायर क्लास बोलेंगे, जिसके पास थोड़ी कम है उसको मिडिल क्लास बोलते हैं, और जिसके पास ज़्यादा कम होंगी उसको लोअर क्लास बोलते हैं, ठीक है। ये तीन बेसिस है जिसके ऊपर हम कैटेगराइज करते हैं ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स को in a society. Social stratification क्या है फिर? ये एक प्रोसेस है जिससे groups and social categories in society are ranked as higher और लोअर टू वन अनदर। उसका मतलब ये हुआ कि ये social stratification एक प्रोसेस है जिससे हम ग्रुप्स या सोशल कैटेगरीज को, लोगों को, जो भी सोसाइटी में रह रहे लोग हैं उनको कैटेगराइज करते हैं, उनको रैंक करते हैं, किसी को हायर या किसी को लोअर, ठीक है। एक दूसरे के मुकाबले में किसी को हायर स्टेटस देते हैं, किसी को लोअर स्टेटस देते हैं, या किसी को हायर कैटेगरी देते हैं, किसी को लोअर कैटेगरी देते हैं, ठीक है। और उसी के हिसाब से फिर उसका prestige, privilege and wealth and power, इन तीनों चीज़ों के हिसाब से उनको कैटेगरीज दी जाती है। प्रेस्टीज, प्रिविलेज कितनी है उनके पास, वेल्थ कितनी है उनके पास और पावर कितना है उनके पास, उस हिसाब से उनको या तो ऊपर की कैटेगरी दी जाती है, या तो मिडल की कैटेगरी दी जाती है, या लोअर की कैटेगरी दी जाती है। उसके बाद social stratification जो होती है is a particular form of social inequality. Social inequality ये किस हिसाब से होती है? कॉमन सेंस है, जब हम एक ग्रुप को सोसाइटी में पावर के हिसाब से पहले नंबर पे रखेंगे और दूसरे ग्रुप को दूसरे नंबर पे रखेंगे और तीसरे ग्रुप को तीसरे नंबर पे रखेंगे, दैट मीन्स कि जो पहला ग्रुप होगा उसके पास ऑब्वियसली ज़्यादा पावर होगा एज़ कंपेयर टू जो बीच वाला ग्रुप है या जो लोअर ग्रुप है। तो दैट मीन्स कि social stratification एक किस्म की इनइक्वालिटी होती है। इनइक्वालिटी मैंने पहले ही बोला, कैटेगराइजेशन वेल्थ पे होती है, पावर पे होती है, प्रिविलेज एंड प्रेस्टीज पे होती है। जिसके पास ये सब चीज़ें ज़्यादा होंगी वो कैटेगरी में, वो हायरार्की में ऊपर आएगा, जिसके पास कम मकदार में होंगी वो नीचे आएगा। तो इस हिसाब से इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करेगी। मतलब सबके पास इक्वल पावर नहीं होगा, सबके पास इक्वल प्रिविलेज नहीं होगा, इक्वल वेल्थ नहीं होगी और इक्वल प्रेस्टीज नहीं होगा। सब चीज़, सब लोगों के पास अलग अलग क्वांटिटी में ये सब चीज़ें होंगी, तो इस वजह से सोशल इनइक्वालिटी होगी सोसाइटी में, ठीक है। और उसके अलावा all societies arrange their members in terms of superiority, inferiority and equality. जो ऊपर वाला ग्रुप होगा उसको सुपीरियरिटी आएगी और जिस जो नीचे वाला ग्रुप है उनमें इन्फीरियरिटी होगी, ठीक है। और उसके बाद stratification is a process of interaction और differentiation whereby some people came to rank higher than others. Stratification फिर एक प्रोसेस है इंट्रैक्शन या डिफ्रेंसिएशन की, जहाँ पे कुछ लोग रैंक्स में एक दूसरे से एक कुछ ऊपर आएंगे, कुछ नीचे आते हैं, ठीक है।
उसके बाद सोशलॉजी में हमें एक ही डिफिनीशन देखने को मिलती है रिगार्डिंग social stratification, और वो डिफिनीशन दी है एंथनी गिड्स ने, ठीक करती हैं। और ये स्ट्रक्चर्ड इनइक्वालिटी किस हिसाब से होती है? एक तो एक्सेस टू मटेरियल, दूसरा सिंबॉलिक रिवार्ड्स। मतलब जिसके पास ज़्यादा पैसे होंगे उसको ऊपर वाला ऊपर वाली कैटेगरी मिलेगी और सिंबॉलिक रिवार्ड भी उसी हिसाब से मिलेंगे। While all societies involve some form of stratification, the most distinctive form of stratification in modern societies involves class division. इसके हिसाब से हर एक सोसाइटी में किसी न किसी तरीके में social stratification एग्जिस्ट करती हैं और मॉडर्न सोसाइटीज़ में जो क्लास जो social stratification एग्जिस्ट करती हैं एंथनी गिडेंस के हिसाब से उसको हम बोलते हैं क्लास डिवीज़न। जैसे मैंने पहले बोला, कोई अपर क्लास है, कोई मिडल क्लास है और कोई लोअर क्लास है।
अब बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट की, सोशल डिफ्रेंसिएशन और social stratification, इनमें क्या डिफरेंस है, ठीक है। इससे आपको जब आप सोशल डिफ्रेंसिएशन समझोगे तो आपको आसानी हो जाएगी social stratification समझने में, ठीक है। पहले बात करते हैं सोशल डिफ्रेंसिएशन की और उसके बाद हम देखते हैं social stratification in comparison to social differentiation. Social differentiation is a process by which social positions such as father, mother, teacher, student, etc. are distinguished from one another. ठीक है। सोशल डिफ्रेंसिएशन एक प्रोसेस होती है जिसमें हमारी सोशल पोजीशन है, सोशल पोजीशन हम बोलते हैं फादर, मदर, टीचर, स्टूडेंट या डॉक्टर, लॉयर, कुछ भी, इनको हम बोलते हैं सोशल पोजीशन। पोजीशन मतलब ये हमने कुछ स्टेटस डिसाइड करे हैं सोसाइटी में। फॉर एग्जांपल इसमें आपको और एक चीज़ ये समझनी पड़ेगी, जब हम स्टेटस की बात करते हैं तो एक होता है एस्क्राइब्ड स्टेटस, दूसरा होता है अचीव्ड स्टेटस। एस्क्राइब्ड का मतलब होता है जो हमें नेचुरली मिला है। फॉर एग्जांपल बर्थ के टाइम पे हमारा कौन सा जेंडर था या हमारा कौन सा सेक्स था। फॉर एग्जांपल हम बॉय थे या हम गर्ल थे, ये नेचुरली डिसाइड हुआ था, किसी को उस टाइम पे चॉइस नहीं दी जाती है तुम्हें बॉय बनना है या तुम्हें गर्ल बनना है, जो नेचुरली वो था उसको वही स्टेटस मिल जाता है, इसको बोलते हैं हम एस्क्राइब्ड स्टेटस। उसके बाद होता है अचीव्ड स्टेटस। अचीव्ड स्टेटस मतलब जिसके लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है उसको अचीव करने के लिए, उसको बोलते हैं अचीव्ड स्टेटस, ठीक है। किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को इंजीनियर बनना है, उसके लिए उसको कोई एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा, डिग्री हासिल करनी होगी, तब जाके वो उसको स्टेटस मिलेगा इंजीनियर या डॉक्टर का, ठीक है। या टीचर बनना होगा तो तब जाके वो स्टेटस मिलेगा, जब वो उस चीज़ के लिए कोशिश करेगा, मेहनत करेगा, फिर वो स्टेटस मिलेगा, उसको बोलते हैं अचीव्ड स्टेटस, ठीक है। यहाँ बात हो रही है सोशल डिफ्रेंसिएशन की। तो हमने ये बोला कि ये एक प्रोसेस होती है जिसमें सोशल पोजीशंस, कौन कौन सी social position, father, mother, teacher, student या डॉक्टर, इंजीनियर या डिप्टी कमिश्नर, व्हाटसोएवर, ये सारी सोशल पोजीशंस जब हम इनको डिस्टिंग्विश करते हैं एक दूसरे से, ठीक है, एक दूसरे से कैसे हम इसको डिस्टिंग्विश करते हैं, it assigns to each position a distinctive role. सबकी अलग अलग रोल्स होती हैं। स्टेटस मैंने बोला, स्टेटस मतलब फादर या मदर, इस इस स्टेटस के साथ एक रोल अटैच होता है। फॉर एग्जांपल फादर एक स्टेटस है और इसके साथ जो रोल अटैच हुआ है इसको केयर करनी पड़ती है फैमिली की, वाइफ की केयर करनी पड़ेगी, डॉटर चिल्ड्रंस अगर होंगे इनके पास तो उनकी केयर करनी पड़ेगी और फादर मदर की केयर करनी पड़ेगी, ठीक है। उसी हिसाब से मदर एक स्टेटस है और रोल एसोसिएट इसके साथ ये है कि इसको हाउस होल्ड की टेक केयर करनी पड़ेगी, इसको बच्चों की टेक केयर करनी पड़ेगी, ठीक है। उसी हिसाब से टीचर एक स्टेटस है और उसका रोल ये होता है कि उसको सोसाइटी में बच्चों को पढ़ाना होता है। उसी हिसाब से स्टूडेंट एक स्टेटस है और रोल उसके साथ एसोसिएट ये है कि उसको पढ़ाई हासिल करनी है, ठीक है। तो ये डिस्टिंग्विश एक दूसरे से इस बुनियाद पे होते हैं कि किस स्टेटस को कौन सी कौन सा रोल मिला है, ठीक है। और उस रोल के उस रोल में कुछ सेट ऑफ राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। जैसे मैंने बोला फादर के राइट्स मतलब उसको कौन से हुकूक मिलते हैं, फॉर एग्जांपल उसको बच्चों से रेस्पेक्ट मिलती है, वाइफ से केयर मिलती है, ठीक है। उसी हिसाब से उसको फिर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, responsibility towards his wife, children. उसके बाद social differentiation is indispensable for the satisfactory performance of basic tasks of society. ये सोशल डिफ्रेंसिएशन के बिना सोसाइटी नहीं चल सकती। ये जब हम इंडिस्पेंसेबल बोलते हैं, ये नेसेसरी होती हैं, ये क्रिटिकल होती हैं। जो भी इनके परफॉर्मेंस, जो भी इनके रोल्स होती हैं, अगर ये उन रोल्स के हिसाब से नहीं चलेंगे तो सोसाइटी में ब्रेक डाउन आ सकता है। जैसे फादर का काम होता है कि उसको फैमिली की टेक केयर करनी पड़ेगी, उसके लिए उसको लिवलीहुड ढूंढना पड़ेगा। अगर वो ये सब नहीं करता है तो फैमिली ब्रेक डाउन हो सकता है, ठीक है। उसके बाद Society can be seen as consisting of strata in a hierarchy with the most favoured at the top and the less privileged near the bottom. Society में हम देखते हैं कि कुछ स्ट्रेटा होते हैं। स्ट्रेटा मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है, वो क्या होते हैं, या स्ट्रेटा मतलब लेयर्स में होते हैं। ये जैसे क्रेस्ट मंडलर को तीन लेयर हैं अर्थ के, उसी हिसाब से ये हायरार्की में रहते हैं ये लेयर जो जिनमें ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं। और मोस्ट फेवर्ड है top and less privileged near the bottom, जिनमें जो मतलब जिन जिनका पावर ज़्यादा होगा, जिनके पास प्रिविलेज ज़्यादा होगा वो टॉप पे आएंगे ऑब्वियसली, और जिनके पास कम पावर होगा, लेस प्रिविलेजेस होंगे, उनको बॉटम वाली प्लेस दी जाती है। ठीक है, सोशल डिफरेंस आपको समझ में आई होगी। अब हम देखते हैं ये सोशल डिफ्रेंसिएशन social stratification कब बन जाती है। सोशल डिफ्रेंसिएशन को social stratification में तब्दील होने के लिए दो कंडीशन चाहिए। एक तो होती है differential evaluation and ranking of position. जब हम इवैल्यूएशन का मतलब होता है फिक्सिंग ऑफ वैल्यू, जब हम अलग अलग वैल्यू देंगे और रैंकिंग ऑफ पोजीशन, जो भी हमें सोशल पोजीशन मिली है ना, उनको हम अलग रेस्पेक्ट या केयर देंगे। फॉर एग्जांपल टीचर को अलग मिलेगी, एक लेबर को अलग मिलेगी, फादर को अलग मिलेगी, मदर को अलग मिलेगी, ठीक है, और रैंकिंग होगी इनकी। फॉर एग्जांपल हम टॉप लेयर पे रखेंगे एक एडिशनल एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को, उसके बाद हम बोलेंगे कि इसके बाद डॉक्टर आएगा, मतलब पावर होगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास डॉक्टर से ज़्यादा, पैसा होगा उससे ज़्यादा, या उसके पास जो अथॉरिटी होगी वो डॉक्टर से ज़्यादा होगी। इस वजह से डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर टॉप की लेयर पे आएगा, उसके बाद हम रखेंगे डॉक्टर को, उसके बाद टीचर को, उसके बाद एक मैनुअल लेबर को, ठीक है। तो हमने क्या करा, इसको जो भी सोशल पोजीशंस हमारे पास थी सोसाइटी में, हमने डिफरेंशियल इवैल्यूएशन की उनको, उनके साथ जो वैल्यूज़ अटैच थे हमने उनको ट्रीट किया कि ये डिफरेंट है। तो जब हम सोशल पोजीशंस को इस बुनियाद पे कैटेगराइज करते हैं, इनकी इवैल्यूएशन अलग अलग करते हैं और उनको रैंकिंग देते हैं, फिर उनकी पोजीशन बन जाती है, कोई टॉप पे आ जाता है, कोई बीच में आ जाता है, कोई भी नीचे, कोई उसके नीचे आ जाता है, ठीक है। एक तो ये कंडीशन हो गई जिससे सोशल डिफ्रेंसिएशन टर्न आउट हो जाएगी social stratification में, ठीक है। और दूसरा ऑफरिंग और withholding rewards to the incumbent. Incumbent मतलब जो भी पर्सन आपका कोई भी किसी भी पोजीशन पे हो, सोशल स्टेटस में कोई भी पोजीशन इसने होल्ड करी हो, चाहे ये डॉक्टर है, इंजीनियर है, फादर है, मदर है, तो जब हम किसी इन सोशल पोजीशंस को किसी में ऑफ़र करेंगे या किसी में विदहोल्ड, किसी को देंगे रिवार्ड्स और किसी को नहीं देंगे rewards. For example reward in the sense, एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ये अथॉरिटी दी जाती है कि वो डिस्ट्रिक्ट में अगर उसको लगेगा किसी पे कोई गलत हो रहा है, उसके पास पावर होता है, वो उसके खिलाफ एक्शन लेता है। लेकिन एक मैनुअल लेबर ये काम नहीं कर सकता। जो भी सोशल पोजीशंस होते हैं, कुछ को रिवार्ड्स देते हैं, कुछ को रिवार्ड्स नहीं देते हैं। उसके बाद।
Once statuses are differentiated, ranked and evaluated, they are rewarded with varying amounts of valued goods and services. एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को हम फुल अथॉरिटी देते हैं, लेकिन सेम अथॉरिटी हम किसको नहीं देते, डॉक्टर या इंजीनियर या मैनुअल लेबर को, ठीक है। उस हिसाब से क्या बोलते हैं, जब हम ये सब सोशल डिफ्रेंशिएशन, जब हम स्टेटसेस को डिफ्रेंशिएट करते हैं, रैंक करते हैं और उनके बाद और उसके बाद हम रिवार्ड करते हैं इनको मुख्तलिफ अमाउंट ऑफ सर्विसेज या गुड्स इनको देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल इनको तनख्वाहें ज़्यादा मिलेंगी, जो जो भी टॉप लेयर पे होंगी उनको अथॉरिटी ज़्यादा मिलेगी, और जो लोअर लेवल पे हो उनको पैसे भी कम मिलेंगे और उनके पास अथॉरिटी भी उतनी नहीं रहेगी। उसके बाद Social stratification arises with the unequal distribution of desired and scarce resources among people placed in different layers of strata. ठीक है, social stratification फिर अराइज होती है जब हम इक्वली अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं किन की, जो भी हमारे पास रिसोर्सेज होते हैं उनको किन में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ग्रुप ऑफ पीपल्स में जो होते हैं डिफरेंट लेयर्स हैं डिफरेंट स्ट्रेटाज में। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ social stratification की। जब हम social stratification के टाइप्स को देखते हैं, इसमें कितनी किस्म होते हैं, तो हमारा एक सोशलजिस्ट है जिसका नाम टी बी बोटमोर है, उसने चार टाइप्स ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन दी है। एक होती है स्लेवरी सिस्टम, दूसरा ईस्टेट, तीसरा कास्ट और चौथा क्लास सिस्टम, ठीक है। पहले बात करेंगे स्लेवरी सिस्टम की। स्लेवरी सिस्टम को आपने पहले ये याद रखना है कि इसको एबॉलिश करा गया था ब्रिटेन में 1883 में। 18 स्लेवरी सिस्टम के रिलेटेड आपको पहले ये याद रखना है कि इसको एबॉलिश करा था ब्रिटेन ने 65 में, ठीक है। ये द, ये दो डेट्स आपको याद रखने हैं। इनको इस स्लेवरी सिस्टम को हमें आगे भी सिलेबस में पढ़ना है, तो इसलिए हम इस पर अभी उतनी बात नहीं करेंगे, बस हमें थोड़ा सा आइडिया मिलना चाहिए क्या होता है। तो इसकी डिफिनीशन दी है एक सोशलजिस्ट था, उसका नाम है एल टी हैबहाउस। उसने इसको डिफाइन करते हुए बोला है कि स्लेवरी सिस्टम क्या है। इसमें एक slave as a man whom law and custom regard as the property of another. Slave system एक सिस्टम है जिसमें जो इंसान, जो मैन होता है, उसको लॉ और कस्टम रिगार्ड करते हैं कि ये प्रॉपर्टी है एक दूसरे इंसान। Slavery system is a type of social stratification. इसमें एक मास्टर होता है, ठीक है, और स्लेव होता है। टॉप की लेयर पे मास्टर होता है जो इसको ओन करता है, और बॉटम की लेवल पे स्लेव होता है जिसके अपने कुछ राइट्स वगैरह नहीं होते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो टाइप है हमारे पास उसको हम बोलते हैं ईस्टेट सिस्टम, ठीक है। ईस्टेट सिस्टम क्या होता है, इसमें स्ट्रेटाज होते हैं। स्ट्रेटा मतलब ग्रुप्स ऑफ पीपल जो कि लेयर्स में डिवाइड करे हुए होते हैं और इन स्ट्रेटा में हमें डिफरेंट राइट्स और ऑब्लिगेशंस देखने को मिलते हैं। मतलब जितने भी स्ट्रेटा होंगे उन सारे स्ट्रेटाज में सबके अलग अलग राइट्स और ऑब्लिगेशंस होंगे, ठीक है। देखने को मिलते हैं हाईएस्ट स्टेट, ठीक है। हाईएस्ट स्टेट में कौन कौन से आते हैं? एक तो नोबिलिटी, दूसरा मिलिट्री एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी हम बोलते हैं जिन पे जिनको हेरिडेटरी टाइटल्स मिलते हैं। सेकंड ई स्टेट हम बोलते हैं, उसमें कौन कौन से आते हैं, ठीक है। उसमें आते हैं हमारे क्लर्जी और प्रीस्टहुड, ठीक है। वो जो लोग हमारे चर्च वगैरह में होते हैं वो, और जो रिलीजियस कामों के लिए हमें जिन लोगों को मुंतखब किया हुआ होता है वो सारे आते हैं हमारे सेकंड ई स्टेट में। थर्ड स्टेज में आता है मर्चेंट्स एंड क्राफ्टमैन, ठीक है, merchants and craftsman. Middle class लोग कौन होते हैं? जो यही मर्चेंट्स एंड क्राफ्ट्समैन। उसके बाद बॉटम पे आते हैं ई स्टेट में फ्री पीजेंट्स एंड सर्व्स, ठीक है। जो तीसरा टाइप है वो है कास्ट सिस्टम, ठीक है। कास्ट सिस्टम भी एक सिस्टम है जिसके बुनियाद पे हम सोसाइटी या सोसाइटी में रहने वाले लोगों को कैटेगराइज करते हैं, ठीक है। लेकिन ये हम बोलते हैं कि ये यूनिक टू इंडियन सोसाइटी है, दुनिया में ये सिर्फ इंडियन सोसाइटी में देखने को मिलता है ये कास्ट सिस्टम। कास्ट सिस्टम हमें आगे जाके भी पढ़ना है, तो इस वजह से हम इसको इतना ज़्यादा अभी इस टाइम डिस्कस नहीं करेंगे। आगे जाके हम इसमें जितने भी कंपोनेंट्स कास्ट सिस्टम में होंगे वो अच्छे से डिस्कस करेंगे हम। लेकिन अभी के लिए हम ये देख लेते हैं कि ये एक क्लोज्ड सोशल ग्रुप है। क्लोज्ड मतलब इनको यहाँ पे मोबिलिटी पॉसिबल नहीं होती है, मतलब बाहर से कोई अगर जितने भी कास्ट्स है जो कास्ट के आउटसाइड है, यहाँ पे मैंने पहले जो बोला था एस्क्राइब्ड और अचीव्ड स्टेटस, कास्ट को हम बोलते हैं कि ये एक एस्क्राइब्ड स्टेटस है। जो बंदा जिस कास्ट में पैदा हुआ है, जिसने जिस कास्ट में बर्थ ली हुई है, उसको वो कास्ट नेचुरली मिल जाती है। ये ऐसा नहीं है कि अगर मैं किसी और कास्ट में पैदा हुआ तो मैं कोशिश मैं दूसरे कास्ट में भी जा सकता हूँ, नहीं, जिसमें मेरी बर्थ हुई है मुझे वही कास्ट मिली। और कास्ट का क्या रहता है, इनका एक फिक्स्ड हायरार्की रहती है, ठीक है, जिसमें कुछ लोग सुपीरियर होते हैं और कुछ लोग इन्फीरियर होते हैं। आगे चल के हम देखेंगे कैसे ब्राह्मण्स जो होते हैं वो हाईएस्ट लेवल इख्तियार करते हैं और उनके कंपैरिजन में शूद्राज एट द बॉटम होते हैं, ठीक है। उसके बाद चौथा सिस्टम जो है, जो टाइप ऑफ social stratification, वो है क्लास सिस्टम, ठीक है। क्लास सिस्टम ये ना रिलीजन इसको डिफाइन करता है, ठीक है, ना ही इसको कोई लीगैलिटी होती है, ठीक है।
अलबत्ता ये क्या है, ये क्लास सिस्टम एक ओपन ग्रुप है। ओपन ग्रुप मतलब कोई भी अपर क्लास में जा सकता है, कोई भी लोअर क्लास में जा सकता है, कोई भी मिडिल क्लास में रह सकता है, ठीक है। और जो यहाँ पे कैटेगराइजेशन की जाती है या डिफरेंस की जाती है वो बेस्ड ऑन, ठीक है, वो based on wealth and income होती है। उसके बाद एज सेट सिस्टम और एक टाइप है social stratification में। इस एज सेट सिस्टम में क्या होता है, ये स्ट्रेटिफिकेशन करी जाती है on the basis of age, ठीक है, उम्र के हिसाब से सोसाइटी को कैटेगराइज करा जाता है। ये मोस्टली हमें देखने को मिलती है ट्राइब्स में, पर्टिकुलरली ईस्ट अफ्रीका में मसाई और नंदी ट्राइब है। इन दो ट्राइब्स में ये पर्टिकुलरली ये age system, age set system देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, एक इंसान को अथॉरिटी मिलती है, एक इंसान को राइट्स मिलते हैं according to the age group which he or she belongs to. जैसे इनका एज ग्रुप क्या होता है, पहले तो एक जब एक बदा, एक, पहले तो एक जब बच्चा पैदा होता है उसको चाइल्डहुड एज ग्रुप में रखा जाता है। उसके बाद वो जूनियर वॉरियर बन जाता है, ठीक है, थोड़ा सा जब वो बड़ा हो जाएगा जूनियर वॉरियर बन जाएगा। उसके बाद जैसे ही वो और बड़ा बन जाएगा फिर सीनियर वॉरियर बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद जब उसकी एज बढ़ेगी तो वो क्या बन जाएगा, जूनियर एडल्ट, ठीक है, जूनियर एडल्ट बन जाएगा। उसके बाद senior adult is last category, ठीक है। ये होती हैं एज के हिसाब से, जितना आदमी बड़ा बन जाता है एज के अलावा, एज के हिसाब से उतनी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ जाती हैं और अथॉरिटी जो उसको मिलती है उसमें भी इजाफा हो जाता है एज सेट सिस्टम में। रेस एंड एथनिसिटी में क्या होता है, सोसाइटी को कैटेगराइज करा जाता है रेस या एथनिसिटी के बुनियादों पर। रेस में कौन कौन सी चीज़ होती है, रेस को हम बोलते हैं कि ये एक बायोलॉजिकल कंसेप्ट है। इसमें हमें colour of skin, type of hair जिसमें फेशियल फीचर्स, इनका चेहरा वगैरह कैसा है और साइज़ ऑफ हेड क्या है, ये सारी चीज़ें आती हैं रेस में। जब हम इन बुनियादों पे सोसाइटी को डिफ़ाइन करेंगे और इसी के बुनियाद पे किसी ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन को ज़्यादा राइट्स मिलेंगे, किसी को कम मिलेगी, तब हम बोलेंगे कि सोसाइटी की जो स्ट्रेटिफिकेशन हुई है वो रेस के बुनियाद पे हुई। उसके बाद एथनिसिटी आता है। एथनिसिटी को हम बोलते हैं ये कल्चरल ट्रेट होते हैं या ये सोशल कंसेप्ट है। रेस बायोलॉजिकल है, एथनिसिटी कल्चरल है। एथनिसिटी में हम देखते हैं किस ग्रुप में एक कॉमन कल्चरल हेरिटेज है, वो ग्रुप कॉमन लैंग्वेज बोलता है और उस ग्रुप की कॉमन हिस्ट्री है, ठीक है, कॉमन लैंग्वेज, हिस्ट्री और नेशनल ओरिजिन या लाइफस्टाइल जिनका सेम रहता है उनको हम बोलते हैं कि इनकी एथनिसिटी सेम है। तो उसके बुनियाद पे सोसाइटी को कैटेगराइज करते हैं। Social stratification ये तभी हम बोल सकते हैं इसको जब हम फिर इस बुनियाद पे, एथनिसिटी के बुनियाद पे किसी ग्रुप को ज़्यादा एडवांटेज देंगे और किसी ग्रुप को कम एडवांटेज देंगे, तब जाके हम बोल सकते हैं कि इसकी स्ट्रेटिफिकेशन, इस सोसाइटी की स्ट्रेटिफिकेशन हुई है on the basis of ethnicity. उसके बाद।
कुछ डायमेंशंस देख लेते हैं या बेस भी हम कहते हैं कि social stratification की कौन सी बेस है, ठीक है। बेस मतलब जिस पे इसकी बुनियाद है। Social stratification हम इन्हीं चीज़ों को लेकर करते हैं। पहला ही जो इसमें है वो है क्लास, ठीक है। क्लास में हम देखते हैं इकोनॉमिक डिफ्रेंसिएशन, किसके पास कितना ज़्यादा पैसा है, किसके पास कितनी ज़्यादा लैंड है या किसके पास कितनी ज़्यादा रिसोर्सेज हैं। उस बुनियाद पे जब हम सोसाइटी को कैटेगराइज करेंगे, जिसके पास ज़्यादा लैंड होगी, जिसके पास ज़्यादा रिसोर्सेज होंगे, उनको अपर क्लास में रखेंगे, जिसके पास कम होगा उनको लोअर क्लास में रखेंगे। तो उस टाइम पे हम बोलेंगे कि हमने इस सोसाइटी की स्ट्रेटिफिकेशन करी है on the basis of class, ठीक है। Differentiation at the level of wealth भी हम बोलेंगे इसकी, किसके पास कितनी ज़्यादा वेल्थ है उसको उस कैटेगरी में रखा जाएगा। और इसमें क्या होता है, groups possessing more wealth were ranked higher in society than groups which control less of it. मैंने अभी भी बोला जिसके पास जितनी ज़्यादा वेल्थ होगी उसको उतना ज़्यादा हायर स्टेटस मिलेगा, जिसके पास कम होगी उसको उतना ज़्यादा कम कैटेगरी वाली पोजीशन मिलेगी, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है पावर। इस बुनियाद पे सोसाइटी में देखते हैं कि स्ट्रेटिफिकेशन होती है। पावर में क्या होता है, differential access to power in society. जिसके पास जितना पावर होता है या एक्सेस टू पावर होता है उसको उस हिसाब की कैटेगरी मिल जाती है। जो ज़्यादा पावर हो, जिसके पास ज़्यादा पावर होगा उसको हाईएस्ट कैटेगरी मिलेगी, जिसके पास कम पावर होगा उसको लोएस्ट कैटेगरी मिलेगी। पावर हम इस हिसाब से भी देखते हैं, फॉर एग्जांपल एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कितना पावर है एज़ कंपेयर टू टीचर, या कितना पावर है एज़ कंपेयर टू फार्मर, ठीक है। फार्मर के कंपैरिजन में एक टीचर के पास कितने ज़्यादा पावर्स हैं, जिसके पास ज़्यादा पावर्स हैं उसको ज़्यादा हायर कैटेगरी मिलेगी social stratification में, ठीक है। उसके बाद पावर में एक आपने सोशलॉजिस्ट याद रखना है, उसका नाम है वेबर। उसकी एक डेफिनेशन है अथॉरिटी को लेके, उसने बोला है कि जब हम power to impose one's will on other group by legitimate use of coercive method, उसको हम बोलते हैं अथॉरिटी। जब हम इम्पोज करते हैं अपनी विल किसी और बंदे या ग्रुप के ऊपर, मगर उसके पीछे एक लेजिटिमेट कोर्सिव मेथड हम यूज़ करेंगे, उसको हम बोलते हैं अथॉरिटी। उसके बाद तीसरी बेस जो है social stratification की वो है स्टेटस। स्टेटस में हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ किस किस की, प्रेस्टीज या सोशल ऑनर की। प्रेस्टीज और सोशल सोसाइटी में किसको कितनी रेस्पेक्ट मिल रही है उस हिसाब से जब हम कैटेगराइजेशन करेंगे लोगों की तो हम बोलते हैं कि हमने ये categorization on the basis of status करी, ठीक है। Ranking of groups in society on the basis of their relative position in terms of honour and respect. किस ग्रुप को कितनी ज़्यादा रेस्पेक्ट और ऑनर मिलती है उसको हम बोलते हैं कि उसका उतना ही स्टेटस है, तो उस हिसाब से उसकी उतनी ही हायर कैटेगरी होगी social stratification में। ये तीन बेसिस हुए social stratification के। अब हम बात करेंगे थियरीज ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में, ठीक है। पहले ही थ्योरी जो आती है social stratification को लेकर वो है मार्क्सियन थ्योरी। मार्क्सियन थ्योरी में आपको ये याद रखना है कि इसके प्रोपोनेंट जो थे वो कार्ल मार्क्स थे।
और उनके हिसाब से मैन और वाइल्ड एनिमल्स में एक डिफरेंस होती है। वाइल्ड एनिमल्स डिपेंड होते हैं नेचर पे। फॉर एग्जांपल अगर घास उगेगी जंगल में तब जाके हिरन वो घास खा पाएगी, अदरवाइज़ अगर घास नहीं उगेगी तो वो खुद से घास नहीं उगा सकती। She is dependent on nature. जिस हिसाब से उसको नेचर चीज़ें प्रोवाइड करेगा उसको उसी हिसाब से चलना पड़ेगा, ठीक है। तो मगर मैन के रिलेशन में ये सब पॉसिबल नहीं है। मैन मैनिपुलेट करता है नेचर को अपने ज़रूरियात के हिसाब से। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मेरे पास एक पीस ऑफ लैंड है, अगर मुझे चावल खाना है मैं उसको चावल ही उगा सकता हूँ, अगर मुझे गेहूँ खाना है मैं उसको गेहूँ ही उगा सकता हूँ। दैट मीन्स मैं, मैं मेरा जो कंट्रोल है लैंड पर वो मेरा अच्छा खासा कंट्रोल है मेरे लैंड पर। मतलब मैं अपने मनपसंद चीज़ें खा सकता हूँ, मैं अपने मनपसंद हिसाब से कुछ भी कर सकता हूँ। ये बेसिक डिफरेंस है मैन और वाइल्ड एनिमल्स में। उसके बाद उसने ये बोला मैन को और एक पावर होता है, वो कमा सकता है ज़्यादा एज़ कंपेयर टू जो उसको ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल एनिमल्स के हिसाब से ये नहीं होता है, वो उतना ही खाएंगे जितना उनको ज़रूरत है, वो सेव नहीं रखेंगे, वो रिज़र्व नहीं रखेंगे, लेकिन मैन रिज़र्व कर सकता है, वो एक्यूमुलेट कर सकता है। तो इस वजह से क्या होता है, जब मैन एक्यूमुलेशन करता है उसको सरप्लस आ जाता है, मतलब जितना इसको ज़रूरत था इसने ज़रूरत से ज़्यादा प्रोड्यूस कर लिया, इसके इसके पास सरप्लस रिसोर्सेज आ गए और इन सरप्लस रिसोर्सेज को ये क्या करता है, ये और ज़्यादा एक्यूमुलेशन करता है, ठीक है, जिससे डिवीजन ऑफ लेबर बढ़ जाता है। फॉर एग्जांपल अभी मैं एक इंडिविजुअल हूँ सोसाइटी का, मैंने राइस प्रोड्यूस किया, मैंने अपने कंजप्शन लेवल से ज़्यादा प्रोड्यूस किया, ठीक है, जो मेरा ज़्यादा था वो मैं अब बेचूंगा किसी और को, तो उस बंदे को मेहनत नहीं करनी पड़ेगी राइस प्रोड्यूस करने में, वो कोई और काम कर सकता है उसके बदले में, तब जाके वो फिर उस काम के बदले में राइस खरीदेगा और अपनी सर्विसेज देगा, ठीक है। उसी हिसाब से ये बोलता है मैन फिर क्या करता है, प्राइवेट प्रॉपर्टी एक्वायर करता है और उसके हिसाब से फिर उनमें एक क्लास सिस्टम डेवलप हो जाता है और यही बन जाता है बेस social stratification का। कौन सा? प्राइवेट प्रॉपर्टी। जिस बंदे ने जितनी भी ज़्यादा प्राइवेट प्रॉपर्टी एक्यूमुलेट कर ली उसको उस हिसाब से उसका क्लास मिल जाएगा और ये बेस बन जाएगी social stratification की। और उसके हिसाब से सोसाइटी में दो क्लासेस बन जाती हैं इसी प्राइवेट प्रॉपर्टी को लेके। एक होता है रूलिंग क्लास और दूसरा होता है subject class. Ruling class exploit करता है सब्जेक्ट क्लास को, ठीक है। उसके बाद जो वेरियस इंस्टीट्यूशंस होते हैं सोसाइटी के, जिसमें हमारे लीगल और पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस होते हैं या रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस होते हैं, ये सारे रूलिंग क्लास यूज़ करते हैं एज एन इंस्ट्रूमेंट, जिसमें वो अपनी डोमिनेशन दिखाते हैं और जो उनके इंटरेस्ट्स होते हैं रिसोर्सेज होते हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज ऑफ सोसाइटी, उन पे कंट्रोल किन का होता है? रूलिंग क्लास का। लेकिन सब्जेक्ट क्लास के पास क्या रहता है? इनके पास सिर्फ अपनी फिजिकल स्ट्रेंथ है, जिसके सहारे वो अपना खाना खा सकते हैं या अपना पेट भर सकते हैं, ठीक है। वेबर के हिसाब से सोशल सोसाइटी में जो स्ट्रेटिफिकेशन होती है वो चार ग्रुप्स में होती है। एक होता है अपर क्लास, दूसरा होता है वाइट कॉलर, तीसरा होता है पेटी बोर्जुआजी और चौथा है मैनुअल वर्कर्स, ठीक है। उसके बाद है फंक्शनलिस्ट थ्योरी। फंक्शनलिस्ट थ्योरी में एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये थ्योरी एक्सेप्ट करती हैं कि सोसाइटीज़ में स्ट्रेटिफिकेशन एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है, और इनके हिसाब से ये स्ट्रेटिफिकेशन ज़रूरी होती हैं for the proper functioning of society. और इन्होंने बोला है कि सोसाइटी में एक चीज़ होती है, उसको हम बोलते हैं functional prerequisite. Functional prerequisite क्या होता है? ये होती हैं basic needs of every society, basic needs of every society. मतलब अगर एक सोसाइटी है, इस सोसाइटी में एक डॉक्टर की भी ज़रूरत है, इस सोसाइटी में एक टीचर की भी ज़रूरत है, इस सोसाइटी में कॉबलर की ज़रूरत है और इस सोसाइटी में मैनुअल वर्कर की भी ज़रूरत होती है। ये होती हैं फंक्शनल प्रीरिक्विजिट्स। क्योंकि इन इस सोसाइटी को रोज़मर्रा के काम चलाने हैं, तो रोज़मर्रा के काम चलाने के लिए इनको ये बेसिक नीड्स ज़रूरी फुलफिल करना ज़रूरी होती है। उसके बाद टेलकट पार्सन्स, टेलकट पार्सन एक फंक्शनलिस्ट था, उसने बोला सोशल सिस्टम जो होते हैं ना, ये केम टू एग्जिस्टेंस बिकॉज, क्यों आते हैं ये एग्जिस्टेंस में? People within this system wanted order and stability. Social system इस वजह से बनता है क्योंकि जो लोग सोसाइटी में रहते हैं उनको ऑर्डर और स्टेबिलिटी चाहिए, स्टेबिलिटी चाहिए सोसाइटी में। ऑर्डर और स्टेबिलिटी इसलिए चाहिए ताकि ये अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी सके, ठीक है। उसके बाद वैल्यू कंसेंसस एंड स्ट्रेटिफिकेशन, ये एक अहम पॉइंट बोला है टेलकॉट पार्सन ने। वैल्यू कंसेंसस का मतलब होता है जो भी वैल्यूज़ एक सोसाइटी अपने स्टेबिलिटी या ऑर्डर क्रिएट करने के लिए बनाती है। वैल्यूज़ मतलब कुछ ऐसे रूल्स, कुछ ऐसे रेगुलेशंस जिसको सब बोलते हैं कि हमें इसी हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीनी चाहिए, ठीक है। मतलब अगर मैं एक वैल्यू ये बोलूँ कि हमें अपने एल्डर्स की रेस्पेक्ट करनी चाहिए, ठीक है, और एक ये बात है। दूसरा हमें ये बोलना चाहिए कि मेरे, मैं जो भी काम करता हूँ, चाहे मैं डॉक्टर हूँ चाहे मैं लॉयर हूँ, ये एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है जो मुझे निभानी है टुवर्ड्स द सोसाइटी। ये दूसरा वैल्यू हो गया, ठीक है। वो बोलता है कि ये वैल्यूज़ सोसाइटी खुद क्रिएट करती हैं, ठीक है, या वैल्यूज़ ये वो शेयर्ड बिलीफ्स होते हैं जो सब बिलीव करते हैं इन चीज़ों में, developed for stability of society. इनको डेवलप किया जाता है ताकि सोसाइटी में ऑर्डर आ जाए, स्टेबिलिटी आ जाए। और उसके बाद टेलकॉट पर्सन ने और एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट दिया वैल्यू कंसेंसस और स्ट्रेटिफिकेशन ठीक है। पहले हम देख लेते हैं कि ये वैल्यू कंसेंसस है क्या। टेलकॉट पर्सन्स के मुताबिक वैल्यू सिस्टम जो होता है ना एक सोसाइटी का, ये अपने आप इमर्ज नहीं होता है, बल्कि जो इस सोसाइटी के मेंबर्स होते हैं, इंडिविजुअल्स होते हैं, वो इन वैल्यूज़ को जनरेट करते हैं, ठीक है। वैल्यूज़ एक किस्म के शेयर्ड बिलीफ्स होते हैं। शेयर्ड मतलब जो सारे इंडिविजुअल्स ऑफ सोसाइटी शेयर करते हैं, बिलीव्स होते हैं ये कुछ चीज़ों को लेके, बिलीफ सिस्टम। फॉर एग्जांपल कि अगर हमारी सोसाइटी में देख लेते हैं, हम हमारा बिलीफ है कि हमें एल्डर्स की रेस्पेक्ट करनी चाहिए, ये एक बिलीफ सिस्टम है। शेयर्ड मतलब ये सब सोचते हैं इसी तरीके से, या ये सारे लोग मानते हैं इस बात को कि नहीं हमें एल्डर्स की रेस्पेक्ट करनी चाहिए। अब उसने बोला कि ये सिस्टम जनरेट क्यों होता है? ये सिस्टम जनरेट इस वजह से होता है क्योंकि सोसाइटी को स्टेबिलिटी चाहिए और पीस चाहिए, ठीक है। और इस स्टेबिलिटी और पीस को मेंटेन करने के लिए या आर्डर को मेंटेन करने के लिए ये सोसाइटी क्या करती है, ये एक वैल्यू सिस्टम बनाती है, ठीक है। जिस वैल्यू सिस्टम को सारे मेंबर्स जितने भी सोसाइटी के हैं वो सारे इस वैल्यू सिस्टम को एग्री करते हैं और मानते हैं और उसी के अकॉर्डिंग अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी चलाते हैं, ठीक है। और जब इस वैल्यू सिस्टम को सारे लोग मानेंगे, इसको हम बोलते हैं वैल्यू कंसेंसस। इसमें सबकी रजामंदी शामिल होती है इन इस इन रूल्स या इन रेगुलेशंस को बनाने में। हो गया वैल्यू सिस्टम, ठीक है। अब उसने बोला वैल्यू सिस्टम और स्ट्रेटिफिकेशन में क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। वैल्यू सिस्टम में उसने बोला अब जब सोसाइटी ने ये वैल्यूज़ बनाए तो सोसाइटी ने जो इन वैल्यूज़ को अच्छे से रेस्पेक्ट करे या जो इन वैल्यूज़ के मुताबिक अपने सारे काम कर पाए उनको उसी हिसाब से रिवार्ड किया जाएगा, ठीक है। और उसमें उसने एग्जाम्पल दी है कि जो प्रिमिटिव सोसाइटीज़ थी, फॉर एग्जांपल अगर हम राजपूत्स को देखें, उनमें हाई वैल्यूज़ दिए जाते थे किस पे, ब्रेवरी पे और वैल्यूअर पे। मतलब जो जितना ब्रेव था उसको उतना ज़्यादा वैल्यू दिया जाता था सोसाइटी में। मॉडर्न सोसाइटीज़ में उसने बोला कि social stratification में पहले उसने ये बोला कि इंडिविजुअल्स को अब रिवार्ड उनके वैल्यू सोशल वैल्यूज़ के हिसाब से दिया जाता है। जो जिस हिसाब से वो परफॉर्मेंस देंगे इन सोशल वैल्यूज़ को लेके, उस हिसाब से उनको रिवार्ड दिया जाएगा। और मॉडर्न सोसाइटीज़ में वैल्यू किस पे दिया जाता है ज़्यादा, इंडिविजुअल अचीवमेंट पे, ठीक है। इंडिविजुअल अचीवमेंट में क्या आता है, इनमें प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ आता है। पार्सन के हिसाब से मॉडर्न सोसाइटीज़ में जो बंदा एक्सेल करता है अपनी प्रोडक्टिव स्किल्स में, जिसके पास प्रोडक्शन स्किल्स होते हैं, उसको ज़्यादा रिवार्ड दिया जाता है सोसाइटी में। फॉर एग्जांपल, जैसे हम इसकी एग्जांपल लेंगे, मार्क जुकरबर्ग एक बंदा है, जो कि आम बंदा था इससे पहले कि उसने एक एप्लीकेशन फेसबुक बनाई और फिर वो बनाने के बाद उसने दुनिया में बहुत सारे पैसे कमाए, ठीक है, वो नंबर वन बन गया क्योंकि उसके पास स्किल था, उसके पास वो नॉलेज थी कि उसने कोई चीज़ बनाई और लोगों ने उसे फॉलो किया। पार्सन के हिसाब से अब मॉडर्न सोसाइटीज़ में इंडिविजुअल अचीवमेंट्स पे हायर वैल्यू दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद फंक्शनलिस्ट थ्योरी में हमें डेविस और मोरी, ये दो सोशलॉजिस्ट थे, इनकी थ्योरी देखने को मिलती है। इन्होंने एक आर्टिकल लिखा सम प्रिंसिपल्स ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन, ठीक है। उस आर्टिकल के मुताबिक इन्होंने बोला social stratification is effective mechanism to ensure best people are selected for important positions. इनके हिसाब से हर एक सोसाइटी में अपने अपने पर्टिकुलर रोल्स होते हैं, ठीक है। इस सोसाइटी को टीचर की ज़रूरत होती है, इस सोसाइटी को डॉक्टर की ज़रूरत होती है, इस सोसाइटी को प्रोफेसर की ज़रूरत होती है और इसी सोसाइटी को एडमिनिस्ट्रेटर, जिसको हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेटर भी कहते हैं, उसकी ज़रूरत होती है, ठीक है। इन दोनों के हिसाब से social stratification ही वो तरीका है जिससे हमें जो बेस्ट क्वालिटी लोग हो वो उनको हम इम्पोर्टेंट पोजीशंस दे सकते हैं। जैसे हमें प्राइम मिनिस्टर बनाना होगा, हमें प्रेसिडेंट बनाना होगा, हमें चीफ मिनिस्टर बनाना होगा या हमें ब्यूरोक्रेट्स बनाने होंगे। वो सब हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन पे एक काबिल बंदा आ जाए। वो कैसे आएगा? जब हम स्ट्रेटिफिकेशन करेंगे सोसाइटी में, ठीक है। उसके बाद skill and qualifications decide the position of individual in modern society. Davis और मोरे के हिसाब से दो चीज़ें जब इंसान में होती हैं उस वो डिसाइड करती हैं कि इसकी पोजीशन क्या होगी। जिस के हिसाब जिस इंसान के पास स्किल और क्वालिफिकेशन कितने क्वांटिटी कितने लेवल में है उस हिसाब से उसकी पोजीशन डिसाइड होगी सोसाइटी में, ठीक है। जिसके पास ज़्यादा स्किल होगा वो ज़्यादा हायर पोजीशन पे जाएगा, जिसके पास क्वालिफिकेशन भी ज़्यादा होगी वो ज़्यादा हायर पोजीशन में जाएगा स्ट्रेटिफिकेशन, और जिसके पास ये दोनों चीज़ें कम होंगी वो नीचे आएगा स्ट्रेटिफिकेशन कैटेगरी में, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आज का क्लास ख़त्म होता है। I hope आप सभी को अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर कहीं पे भी आपको लगता है कि आपको कोई डाउट आ रहा है, इस वीडियो को एक बार नहीं दो बार देखिए। ये एक इम्पॉर्टेंट लेक्चर है और मैंने बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें मेंशन करी हैं। तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और अपनी फैमिली जिस जो भी आपके साथ प्रिपरेशन कर रहा है उनके साथ शेयर कीजिए और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिए कि हमें कहाँ पे इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। pdf आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा जिसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं।